Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 6 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके तहत एक साल तक जितना भी हमारा पीडीएफ कंटेंट है वो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा पीडीएफ कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस पीडीएफ कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Melghat tiger reserve is located in which state? Melghat tiger reserve किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस देख लेते हैं, आसाम, झारखंड, महाराष्ट्र या फिर मध्य प्रदेश। एक्चुअली ये वाला जो टाइगर रिजर्व है कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका आंसर आप जरूर कीजिएगा। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Who among the following has been rated A plus in Global Finance Central Banker Reports Card 2023? Global Finance के सेंट्रल बैंकर रिपोर्ट कार्ड 2023 में निम्नलिखित में से किसे ए प्लस रेटिंग दी गई है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, शक्तिकांत दास। आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास, इन्होंने ग्लोबल फाइनेंस द्वारा जारी की गई सेंट्रल बैंकर रिपोर्ट कार्ड्स 2023 में ए प्लस रेटिंग दी गई है। एक्चुअली तीन लोगों को ए प्लस रेटिंग दी गई है, उनमें से शक्तिकांत दास भी हैं। इनके अलावा जो बाकी के दो हैं ये है स्विट्ज़रलैंड के थॉमस जे जॉर्डन और वियतनाम के गुएन थी होंग। आपको जाना चाहिए जो सेंट्रल बैंक और रिपोर्ट कार्ड्स हैं, ये सेंट्रल बैंक गवर्नर्स जो हैं 101 कंट्रीज़ के, उन्हें रैंक करता है, ग्रेड करता है। How many teachers receive the national teachers award 2023? कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 75।
आपको जानना चाहिए president of India Draupadi Murmu, इन्होंने 5 सितंबर 2023 के दिन विज्ञान भवन न्यू दिल्ली में नेशनल टीचर्स अवार्ड 2023 75 सिलेक्टेड अवार्डीज को दिए हैं। आपको बता दें हर साल 5 सितंबर को हम डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जो बर्थ एनिवर्सरी है उसे नेशनल टीचर्स डे के तौर पर मनाते हैं, तो उसी दिन ये अवार्ड्स भी दिए गए हैं। आपको बता दें इस अवार्ड्स में जो कैश अवार्ड दिया जाता है वो पचास हज़ार रुपये का है, एक सिल्वर मेडल भी दिया जाता है, एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। ये फैक्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेशनल अवार्ड टू टीचर्स ये 1958 में इंस्टीट्यूट किए गए थे, तब से अवार्ड दिए जाते हैं। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। बाकी आपको जानना चाहिए जो इस बार टीचर्स डे रहा फिफ्थ सितंबर को, इसका थीम रहा teachers at the heart of education recovery. Who has assumed charge as Principal Director General of Press Information Bureau PIB? Press सूचना ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा मनीष देसाई। आपको जानना चाहिए मनीष देसाई ये प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी के प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं। इनसे पहले इस पोस्ट पर राजेश मल्होत्रा थे। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की अगर हम बात करें, इसकी स्थापना जून 1919 में हुई थी। 1941, 1941 में जे नटराजन ये फर्स्ट इंडियन बने जो इस संस्था के हेड बनाए गए। इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो किया गया 1946 में। आपको जाना चाहिए ये न्यू दिल्ली में है स्थित और ministry of information and broadcasting के तहत आता है। Who has been appointed as chairperson of the National Association of Software and Service Companies, NASSCOM? National Association of Software and Service Companies, NASSCOM के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है राजेश नाम्बियार। आपको जाना चाहिए National Association of Software and Service Companies यानी कि नास्कॉम, इन्होंने कॉग्निजेंट इंडिया के जो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं राजेश नाम्बियार, इन्हें अपना चेयरपर्सन नियुक्त किया है। इससे पहले इस पोजीशन पर अनंत माहेश्वरी थे। आपको जाना चाहिए नाम्बियार नास्कॉम के जो प्रेसिडेंट हैं देवजनी घोष, इनके साथ मिलकर कार्य करेंगे। नास्कॉम की अगर हम बात करते हैं, इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है and it serves as a key entity within the Indian technology sector. Which agency became the tenth member of Interpol Global Academy Network? कौन सी agency Interpol Global Academy Network की दसवीं सदस्य बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है CBI academy.
आपको जानना चाहिए कि Central Bureau of Investigation CBI academy ये इंटरपोल ग्लोबल एकेडमी नेटवर्क की टेंथ मेंबर बनी है, जिससे कि जो जॉइंट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं, रिसर्च प्रोजेक्ट्स हैं, उसमें जो सीबीआई एकेडमी है ये बाकी की कंट्रीज़ के साथ अब जो है कार्य कर सकती है, जो इंटरपोल ग्लोबल एकेडमी नेटवर्क की हिस्सा है। आप सभी जानते हैं सीबीआई एकेडमी गाजियाबाद में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी और ये एक प्रीमियर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है crime investigation, prosecution and vigilance functioning के फील्ड में। इंटरग्लोबल एकेडमी नेटवर्क की बात करें तो ये इंटरपोल का एक इनिशिएटिव है जो 2019 में लिया गया था to support Interpol in leading a global approach to law enforcement training. CBI की बात करें 1973 में इसकी स्थापना की गई थी और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स द्वारा एक रेजोल्यूशन लाया गया था, तब इसकी स्थापना हुई। बाद में सीबीआई को Ministry of Personnel Public Grievances and Pensions में ट्रांसफ़र कर दिया गया। फिलहाल ये इस मंत्रालय में अटैच्ड ऑफिस की तरह फंक्शन करती है। सीबीआई की जो एस्टेब्लिशमेंट है ये Santhanam committee on prevention of corruption की रिकमेंडेशन पर की गई थी। ये Delhi special police establishment act 1946 के तहत ऑपरेट करती है। ना तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ना ही स्टैट्यूटरी बॉडी है। Anduri Utsav, popularly known as butter festival, was celebrated in which state? Butter festival या फिर अंदूरी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तराखंड। आपको जानना चाहिए हाल ही में अंदूरी उत्सव, जिसे बटर फेस्टिवल ही बोलते हैं, ये दयारा बुग्याल ऑफ उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में हाल ही में मनाया गया है और इसमें होली खेली जाती है, मिल्क एंड बटर की होली खेली जाती है। बुग्याल का मतलब होता है जो घास के बड़े बड़े मैदान होते हैं ना, उनको बोलते हैं बुग्याल। हाल ही में देवीधुरा बगवाल मेला भी उत्तराखंड में जो चंपावत डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर एक मंदिर है माँ वाराही देवी टेम्पल, यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया। तो ये दोनों ही फेस्टिवल चर्चा में रहे हाल ही में, उत्तराखंड से संबंधित है। एक तो है अंदूरी उत्सव या बटर फेस्टिवल, दूसरा है देवीधुरा बगवाल मेला, ये काफ़ी फेमस है दूसरे वाला। Which Indian ecologist has been elected a vice chair of the Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC? किस भारतीय इकोलॉजिस्ट को जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी का उपाध्यक्ष चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है रमन सुकुमार। आपको जाना चाहिए रमन सुकुमार, इन्हें intergovernmental panel on climate change IPCC का वाइस चेयरमैन नियुक्त किया गया है। हाल ही में यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम यानी कि यूएनईपी का जो हेडक्वार्टर है नैरोबी केन्या, यहाँ पर इलेक्शन हुए। आईपीसीसी ने जो यूनाइटेड किंगडम के जेम्स फर्गूसन जिम स्की हैं, इनको चेयरमैन नियुक्त किया है। आपको बता दें जो सुकुमार हैं अब ये इस वर्किंग ग्रुप सेकंड के वाइस चेयरमैन बनाए गए हैं। साथ ही जो नया आईपीसीसी ब्यूरो बनाया गया है जिसमें 34 मेंबर्स हैं including new IPCC chair and 3 vice chair, उनमें ये शामिल हो गए हैं।
सुकुमार की जो है जन्म चेन्नई में हुआ था और ये एलिफेंट, एशियन एलिफेंट्स के बिहेवियर पर अपने वर्क के लिए जाने जाते हैं। What is the name given to India's first A I powered anti drone system? Bharat के पहले ए आई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम को क्या नाम दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है इंद्रजाल। आपको जाना चाहिए ग्रीन रोबोटिक्स जो कि एक well known deep tech company है जिसका हेडक्वार्टर्स हैदराबाद में है, इन्होंने इंडिया का first A I powered anti drone system launch किया है। इसका नाम है इंद्रजाल। आपको बता दें ये जो एंटी ड्रोन सिस्टम इंद्रजाल है ये क्या करेगा, जो भी हमारे देश में क्रूशियल फैसिलिटीज़ हैं, गवर्नमेंटल इंफ्रास्ट्रक्चर हैं और जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस वाली फैक्ट्रीज़ हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं, तो वहाँ पर कोई ड्रोन से कोई थ्रेट ना हो, ड्रोन से किसी भी प्रकार का कोई खतरा ना हो, तो उसके लिए इस इंद्रजाल को यूज़ किया जाएगा। लिखा है ना एंटी ड्रोन, यानी कि ड्रोन से अगर कोई खतरा है, ड्रोन से कोई हमला है, तो उसके अगेंस्ट इसे यूज़ किया जा सकता है, इंद्रजाल। Which Indian has been elected as a member of the International E Sports Federation? किस भारतीय को इंटरनेशनल ई स्पोर्ट्स फेडरेशन का सदस्य चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है लोकेश सूजी। देखिए जो इंटरनेशनल ई स्पोर्ट्स फेडरेशन है इन्होंने लोकेश सूजी जो कि डायरेक्टर हैं e sports federation of India के और वाइस प्रेसिडेंट है एशियन ई स्पोर्ट्स फेडरेशन के, इन्हें अपनी मेंबरशिप कमेटी में शामिल किया है तीन साल के लिए। आपको बता दें इंटरनेशनल ई स्पोर्ट्स फेडरेशन ये ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है और साउथ कोरिया बेस्ड ये ऑर्गेनाइजेशन है। What is the maximum allowable well to gate emission for hydrogen to be classified as green under India's new standards? Bharat के नए मानकों के तहत हाइड्रोजन को हरित के रूप में वर्गीकृत करने के लिए अधिकतम स्वीकार्य वेल टू गेट उत्सर्जन कितना है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा two K G carbon dioxide equivalent पर के जी हाइड्रोजन। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए ministry of new and renewable energy इन्होंने कुछ ग्रीन हाइड्रोजन स्टैंडर्ड नोटिफाई किए हैं भारत के लिए। तो ग्रीन हाइड्रोजन को किस तरह से डिफाइन किया जाएगा इसके बारे में ये जो है इस नोटिफिकेशन है। तो ग्रीन हाइड्रोजन ऐसी हाइड्रोजन है जिसे रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से प्राप्त किया गया है, चाहे वो इलेक्ट्रोलाइसिस के थ्रू हो या फिर बायोमास कन्वर्जन के थ्रू हो। और इसमें जो, जो green energy energy storage system में प्रिजर्व की गई है वो भी इसके तहत आती है। अब यहाँ पर कुछ जो है जो हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए जो एमिशन थ्रेशोल्ड है उससे संबंधित गाइडलाइन जारी की गई है, उन्हें देखते हैं। Green hydrogen having a well to gate emission of not more than two K G carbon dioxide equivalent per K G hydrogen.
Well to gate emission includes water treatment, electrolysis, gas purification, drying and compression of hydrogen. यहाँ पर वेल टू गेट एमिशन का मतलब बताया गया है कि इसमें वाटर ट्रीटमेंट शामिल है, इलेक्ट्रोलाइसिस शामिल है, gas purification, drying and compression of hydrogen. The scope of these standards encompasses both electrolysis based and biomass based hydrogen production methods. The Bureau of Energy Efficiency यानी कि BEE जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर के तहत आती है, it will be the nodal authority for accreditation of agencies for the monitoring, verification and certification for green hydrogen production projects. जो भी देश में ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन प्रोजेक्ट्स हैं उनके मॉनिटरिंग के लिए, वेरिफिकेशन के लिए, सर्टिफिकेशन के लिए जो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी है ये नोडल अथॉरिटी रहने वाली है। Brice Oligui Nguema has been sworn in as the interim president of each country. Brice Oligui Nguema ने किस देश के अंतरिम राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? सही आंसर ऑप्शन बी है गैबॉन। देखिए ब्राइस ओलिगुई नुगुमा ये गैबॉन की जो मिलिट्री है उसके लीडर हैं। इन्हें इंटरिम प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है या इन्होंने खुद ही अपने आप को नियुक्त किया है। हमने इससे पहले भी पढ़ा था कि गैबॉन में हाल ही में तख्ता पलट हुआ है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं अली बोंगो, तो जिस दिन वो री-इलेक्ट हुए उसी दिन वहाँ पर तख्ता पलट हो गया और उन्हें नज़रबंद कर दिया गया। Indian Renewable Energy Development Agency Limited IREDA has signed MOUs with which banks to co-finance renewable energy projects. भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड ने नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के सह वित्त पोषण के लिए तीन बैंकों के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है Union Bank of India and Bank of Baroda. देखिए रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स जो है भारत में उनकी ग्रोथ एक्सेलरेट के लिए Indian Renewable Energy Development Agency Limited यानी कि इरेडा ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए हैं। These agreements will empower IREDA to collaborate with Union Bank of India and Bank of Baroda in co-lending and loan syndication for a wide range of renewable energy projects, including both established and re and emerging RE technologies. ठीक है, तो ये जो दोनों एजेंसीज हैं, जो दोनों बैंक्स हैं, ये इरेडा के साथ मिलकर जो को लेंडिंग है उसको आगे बढ़ाएंगे। मतलब एनर्जी प्रोजेक्ट्स जो हैं, रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट से संबंधित किसी को लोन चाहिए तो ये दोनों बैंक हेल्प करेंगे। इरेडा के chairman managing director Pradeep Kumar Das हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की ए मनी मेखलाई और MD and CEO Bank of Baroda के देवदत्त चंद।
Ministry of Education, Ministry Skill Development and Entrepreneurship has tied up with whom to empower teachers and entrepreneurs? शिक्षा मंत्रालय, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने शिक्षकों और उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? सही आंसर ऑप्शन ए मेटा। आपको जाना चाहिए Union Minister for Education and Skill Development and Entrepreneurship Dharmendra Pradhan, इन्होंने थ्री ईयर पार्टनरशिप लॉन्च की है। किसके ऊपर? Education to entrepreneurship, empowering a generation of students, educators and entrepreneurs. तो इसके लिए Ministry of Education, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship ने मेटा के साथ एक थ्री ईयर पार्टनरशिप की है न्यू दिल्ली में। Three letters of intent were exchanged between Meta and National Institute for Entrepreneurship and Small Business Development AICTE and CBSE. Which state government has constituted a three-member panel to draft the proposed law to end polygamy in the state? किस राज्य सरकार ने राज्य में बहुविवाह को समाप्त करने के लिए प्रस्तावित कानून का मसौदा तैयार करने के लिए तीन सदस्यीय पैनल का गठन किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है आसाम। आपको जाना चाहिए असम गवर्नमेंट ने एक थ्री मेंबर पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया है, जो कि अगर असम राज्य एक ऐसा बिल लाना चाहता है जिसमें जो पॉलीगैमी है, जो बहुविवाह है, उसको समाप्त किया जाए, तो इससे संबंधित बिल लाया जाएगा। तो उस बिल का ड्राफ्ट कैसा होना चाहिए, उससे संबंधित थ्री मेंबर पैनल यहाँ पर नियुक्त किया गया है। इस मेंबर में देवाजीत साइकिया, कुंतल शर्मा पाठक एंड ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह हैं। बाकी पॉलीगामी आप जानते ही हैं, द एक्ट और custom of maintaining more than one spouse at the same time. एक से ज़्यादा पार्टनर एक समय पर होने को पॉलीगामी कहते हैं। As per the latest edition of the minor irrigation census, electricity powers what percentage of India's irrigation sources? लघु सिंचाई गणना के नवीनतम संस्करण के अनुसार भारत के कितने प्रतिशत सिंचाई स्रोत बिजली से चलते हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है सेवेंटी सिक्स परसेंट। देखिए माइनर इरिगेशन सेंसस का सिक्स्थ एडिशन लॉन्च हुआ था हाल ही में, इसके बारे में हमने डिटेल में पहले ही पढ़ा था, पर ये वाला फैक्ट उसमें कवर नहीं था, तो मैंने सोचा ये वाला फैक्ट दोबारा से कवर कर लेते हैं। तो ये कंपेडियम है जिसमें बोरवेल्स, ट्यूबवेल्स और जो भी other privately owned irrigation sources हैं फार्मर्स द्वारा, उनके बारे में पूरा यहाँ पर रिपोर्ट दी गई है इसमें माइनर इरिगेशन सेंसस में। तो उसमें बताया गया है कि अभी भी जो वाटर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो डोमिनेंट सोर्स है वो इलेक्ट्रिसिटी है, बजाय डीजल के, विंड मिल्स के एंड सोलर पंप्स के। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ है वाटर एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ये दो हज़ार ग्यारह में छप्पन प्रतिशत था, मतलब ये सोर्स इलेक्ट्रिसिटी दो हज़ार सत्रह में सत्रह प्रतिशत हो गया। और latest report shows electricity as powering seventy seven percent of sources, a slower growth rate. Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana has surpassed employment generation target, when was the scheme launched? Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana ने रोजगार सृजन लक्ष्य को पार कर लिया है। यह योजना कब शुरू की गई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी।
आपको जानना चाहिए 1 अक्टूबर 2020 को आत्मनिर्भर भारत यो-, रोजगार योजना लॉन्च की गई थी ताकि नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट का, की जा सकें, क्योंकि, अ, कोरोना के कारण कई लोगों की जॉब चली गई थी। ठीक है, तो इसके तहत जो भी एम्प्लॉयर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इफ्को के साथ रजिस्टर्ड हैं, ठीक है, तो उनको जो है प्रोत्साहित किया गया था कि आप हायरिंग कीजिए। तो यहाँ पर लिखा भी है, this scheme aim to incentivise employment of unemployed individuals including those who lost their jobs due to the pandemic by covering both the employee and employer contribution for establishment with up to 1000 employees. तो 1000 एम्प्लॉइज तक की जो कंपनीज हैं उनको इंसेंटिवाइज किया जा रहा था, ठीक है, दोनों ओर से, एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन दोनों के तरफ से। For establishment with over 1000 employees, only the employees EPF contribution were covered in respect of new employees. तो अगर वे कंपनीज नए एम्प्लॉय रख रही थी तो जो एम्प्लॉयज़ का ईपीएफ कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, यानी कि वेजेस का 12%, वो भारत सरकार द्वारा जो है कवर किया जा रहा था। ये स्कीम 31 मार्च 2022 तक रजिस्ट्रेशन के लिए ओपन थी और इसमें 7.18 मिलियन एम्प्लॉयज़ को जो है बेनिफिट मिला है। 31 जुलाई 2023 तक इसमें 7.58 मिलियन न्यू एम्प्लॉयज़ जो है एनरोल हुए हैं, यानी कि जो इसका इनिशियल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन टारगेट था उसको ये सरपास कर चुकी है scheme. Which football club won its seventeenth Durand Cup title? किस फुटबॉल क्लब ने अपना 17वां डुरंड कप खिताब जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है मोहन बगान। देखिए मोहन बगान सुपर जायंट, इन्होंने अपना डुरंड कप टाइटल जीता है, पहली बार जीता है 23 सालों में, और मतलब 23 सालों में ये फर्स्ट टाइटल है इनका, जीते तो और भी हैं, ठीक है। डुरंड कप टाइटल इन्होंने हराया है कोलकाता में ईस्ट बंगाल टीम को 1-0 से। आपको बता दें ये इनका 17वां डुरंड कप टाइटल रहा है। लास्ट टाइम इन्होंने, अ, साल 2000 में महिंद्रा यूनाइटेड को हराकर ये खिताब जीता था, तो 2000 के बाद अब जीत रहे हैं ये। डुरंड फुटबॉल टूर्नामेंट की अगर हम बात करें, सबसे पहले शिमला में हुआ था 1888 में, और ये oldest existing club football tournament है एशिया में, और fifth oldest national football competition है पूरे वर्ल्ड में। तो डुरंड कप से भी क्वेश्चन पूछा जाता है जब भी कोई टीम इसे जीतती है। प्रीवियस टाइम में क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। What is Cricktoverse? So origin of mascot for men's cricket world cup 2023। US to deliver Abrams tanks to which country? Ukraine. Court Alley mobile app related to which non food crop? Cotton. Cotton corporation of India द्वारा लॉन्च की गई।
Which country has banned media from using term homosexuality? Iraq. Government has expanded PM Ujjwala Yojana with 75 lakh new connections. Which PSU has started a trial run of a hydrogen bus and setting up a hydrogen fueling station solar plant in Leh? Answer is NTPC. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। और टीचर्स डे पर आप सभी एस्पिरेंट्स के बहुत सारी विशेष आई है, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखते हैं। टाइफून डोक्सुरी या EA made landfall in which countries? The upcoming summit in Delhi is which edition of the G twenty summit? How much has Chandrayaan three rover Pragyan traversed from lander Vikram on the surface of the moon? Starting 1951-52, when India held its first general election, India held simultaneous elections for the Lok Sabha and state assemblies till which year? India's Polar Satellite Launch Vehicle took its which flight with the Aditya L1, India's first solar observatory mission on board? तो कौन सी फ्लाइट थी ये पी एस एल वी की जब आदित्य एल वन को लॉन्च किया गया? मतलब पैंसठवीं थी, साठवीं थी, ठीक है, उनसठवीं थी, कौन सी फ्लाइट थी ये आपको बताना है। तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.